अपने face वली ऐसी images बनाने के लिए आपको totally AI की help लेना होगी जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा मैं generally ऐसी वीडियो नहीं बना था बट मेरे बहुत से subscribers के social media pages है so that's why it might be helpful so इस तरह की image create करने and then उस पर अपना face apply करने के लिए हमें totally दो website की मदद लेना होगी इसमें पहली site है Bing Image Creator तो यह है दोस्तों Bing Image Creator का background यहाँ पे आने के लिए आपको अपना hotmail की ID चाहिए होगी यहाँ पे login करने के लिए तो अगर आपके पास hotmail की ID नहीं है तो पहले hotmail की ID बना लें देन यहाँ पे आपने आके sign up कर लेना है सबसे पहले यहाँ पे आके हमें अपनी वह social media जो image है उसको create करना होगा उसके लिए यहाँ पे आपने एक prompt यूज करना है यह जो text होता है यहाँ पे जो हम यहाँ पे enter करते हैं कोई भी image बनाने के लिए इसको AI prompt कहते हैं तो इसको याद रखेगा मैंने वीडियो की description में इसको add कर दिया आप वहाँ से भी इसको copy कर सकते हैं यहाँ पे हमने simple इसको copy करना है copy करने के बाद यहाँ पे यह create का button दबाना आपने तो यह system automatically इसको create करना शुरू कर देगा आप चाहें तो यह जो मैंने semi-colons में word दियो में इसको अपने नाम के साथ में या अपने values के साथ में इसको change कर सकते हैं तो आप अपना इसको create कर लेंगे अब इसने हमें यह 4 examples दे दी हैं इसमें से जो भी आपको अच्छे लगीगी आप उसको ले सकते हैं मुझे जो यहाँ भी ठीक लग रही है वो यह लग रही इसको मैं open कर लेता हूँ आप चाहें तो यह 4 images भी download कर सकते हैं और इसको बाद में अपने face लगा के use कर सकते हैं मैं यहाँ इसको download करना चाहता हूँ तो आपने यहाँ से simple यह download का button दबाना है image को download कर लेने के बाद आपने अगली website open करनी है जो के यह है remaker.ai इसको open करते साथ ही आपने इसके desktop पर ही आप एक option नज़राएगी face swap की इसको आपने face swap को open करना है यहाँ पर आपकी image download हुई थी उसको यहाँ पर हमने upload कर देने just image पर click करें और इसको open कर ले इसके बाद यह साथ वले section में आपने अपनी image या वह image जिसको आप इस image के साथ में swap करना चाहते हैं या जिसका face यहाँ पर लगाना चाहते हैं उसको upload करने है इस पर click करेंगे और यहाँ पर आपने यह image को upload कर देने upload करने के बाद नीचे आपने swap का button दबाना है तो यह थोड़ी देर में image को इसके साथ में swap कर देगा यानि आप इमरान खान वाला जो face है वह इस image के उपर लग जाएगा तो यह देखें इसने एक बड़े मदेदा तरीके से इसको बना दिया है आप यहाँ पर एक से ज्यादा image इस भी try कर सकते हैं कि कौन सा face यहाँ पर ज्यादा अच्छा लग रहा है उसको आप use कीजिएगा इसको download करने के लिए आपने यह download का button दबाना है और आपके सामने आपके यह image जो है वो download हो चुकी है अब चाहें आप इसको अपने profile पर use करें अपने WhatsApp के लिए या Facebook के लिए आप कहीं भी भी इसको use कर सकते हैं AI prompt जो मैंने description में दिया हुए है वहाँ पे आप अपनी मर्जी की values अड़ कर सकते हैं WhatsApp के लिए, Snapchat के लिए, Instagram के लिए किसी के लिए भी image बना सकते हैं तो I hope के वीडियो आप अच्छी लगी होगी पसंद देए तो इसको like करके share जरूर किजिएगा ताके बाकी लोगों को भी यह नया जो AI trend आया है इसके बारे में पता लग सके मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ अब तर के लिए अल्ला हाफिज